नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना channel I N D Hindi tech में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं flipkart Axis bank credit card के बारे में। आपको पता होगा कि Flipkart Axis bank credit card पहले मास्टर कार्ड हुआ करता था, लेकिन मास्टर कार्ड पर जब से बैन लगाया आरबीआई ने, उसके बाद Flipkart Axis bank credit card कुछ दिन तक जारी नहीं हुआ और वापस से Flipkart Axis bank credit card Visa card के रूप में लाया गया और फिर से यहाँ पर अप्लाई होना और मिलना स्टार्ट हो चुका है। आज के इस वीडियो में इसी के बारे में कुछ नया जानकारी आप लोगों को देने वाले हैं। वीडियो को अंत तक और ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर सभी को तो पता हो गया होगा कि Flipkart Axis bank credit card अब वीज़ा कार्ड के रूप में मिलेंगे। इसके साथ ही कुछ लोग ये भी जान गए होंगे कि फ्लिपकार्ट जो है एप्लीकेशन पर, अपने एप्लीकेशन पर ये मेंशन करके रखी है, लाइफ टाइम फ्री आपको क्रेडिट कार्ड दिया जाएगा। लाइफ टाइम फ्री कहने का मतलब है ना तो ज्वाइनिंग चार्ज ना ही एनुअल चार्ज आपसे लिया जाएगा। तो चलिए यहाँ पर प्रूफ के साथ बात करेंगे। यहाँ पर फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन में मौजूद है। सर्च बार में हम यहाँ पर क्रेडिट कार्ड सर्च करेंगे। क्रेडिट कार्ड सर्च करने के बाद यहाँ पर सबसे ऊपर Flipkart Axis bank credit card, जो कि आप पहले ही लिखा हुआ देख सकते हैं, फाइव प्रतिशत unlimited cashback, lifetime free offer, apply now, ये तीन चीज़ यहाँ पर लिखी गई है। चलिए इस वाले बैनर पर ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर Flipkart Axis bank credit card बताई गई, कैशबैक कार्ड का बाप और lifetime free offer. Lifetime free offer कहने का मतलब ये है कि जब तक लाइफ टाइम फ्री ऑफर चलेगा, इस ऑफर के दौरान यदि आप अपना क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हैं और यदि आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाता है, आपका क्रेडिट कार्ड अप्रूवल हो जाता है, तो ना तो आपसे ज्वाइनिंग चार्ज और ना ही आपसे एनुअल चार्ज कभी भी लिया जाएगा। जी हाँ, इसके टर्म एंड कंडीशन में यही चीज़ें मेंशन किया गया है, मैं आपको दिखा देना चाहूँगा। यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन वाले सेक्शन में आ चुके हैं। यहाँ पर आप लिखा हुआ देख सकते हैं, इसका कोई ज्वाइनिंग और एनुअल चार्ज नहीं लिया जाएगा। यदि आप लाइफ टाइम फ्री ऑफर के तहत यानी उसके अंडर में यदि आप अपना कार्ड बुक करते हैं तो आपको यहाँ पर ना तो ज्वाइनिंग चार्ज और ना ही एनुअल चार्ज कभी भी देना पड़ेगा। इसके साथ ही आपको वर्चुअल कार्ड भी मिलेंगे। वर्चुअल कार्ड जो रहेगा, जिसका सीवीवी नंबर वगैरह जो भी रहेगा, वही फिजिकल कार्ड का यहाँ पर बताया गया है। चलिए अब हम आपको कुछ नया जानकारी यहाँ पर देते हैं। इतना तो जानकारी हम इससे पहले वीडियो बनाकर आपको दे चुके हैं। बहुत लोगों को अप्लाई नाउ की ऑप्शन आ चुका है, बहुत लोगों को कमिंग सुन बताया जा रहा है, तो बहुत लोगों को सर्विस इन मेंटेनेंस बताया जा रहा होगा। यहाँ पर इसके बेनिफिट के बारे में आप लोग जानते ही होंगे। फ्लिपकार्ट मिंत्रा पर अगर आप ट्रांजेक्शन करते हैं इस कार्ड से तो पाँच प्रतिशत की अनलिमिटेड कैशबैक, उसके बाद स्विगी, उबर और टाटा स्काई वगैरह पर ट्रांजेक्शन करते हैं तो चार प्रतिशत की अनलिमिटेड कैशबैक, और अलग कहीं भी ऑनलाइन या ऑफलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं तो डेढ़ प्रतिशत की कैशबैक आपको मिलते हैं। लेकिन एलिजिबिलिटी के बारे में देख लीजिए, सैलरी पर्सन जिनका यहाँ पर।
इनकम होना चाहिए पंद्रह हज़ार या फिर इससे ऊपर, तब इस क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल है। जो इंडिपेंडेंट अर्निंग करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड है, उनका इनकम तीस हज़ार या फिर इससे ऊपर होना चाहिए। लेकिन आपको पता होगा कि HDFC bank पर जब क्रेडिट कार्ड की रोक थी तो तब तक HDFC bank अपना क्रेडिट कार्ड जारी नहीं कर पा रही थी और उसके बाद ये सभी बैंक भी भाव खा रही थी। अब HDFC bank अपना नया क्रेडिट कार्ड जारी कर सकती है, RBI की तरफ से इजाज़त मिल गया है, तो ये सारे बैंक जो है ईजी वे में अब आप लोगों को क्रेडिट कार्ड दे रही है और इसका प्रूफ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। कार्ड टू कार्ड अपग्रेड कर सकते हैं, कार्ड टू कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही कुछ लोगों से इनकम प्रूफ खोजा जा रहा है तो कुछ लोगों से इनकम प्रूफ नहीं खोजा जा रहा है। कौन कौन से लोगों से खोजा जा रहा है, कौन कौन से लोगों से नहीं खोजा जा रहा, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसके साथ ही वीडियो कॉल के माध्यम से आपका केवाईसी कंप्लीट होता है। कहीं भी डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने की बहुत लोगों को ऑप्शन नहीं दिया गया है, केवल और केवल वीडियो केवाईसी की ऑप्शन दिया गया है, तो कुछ लोगों को डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने के भी ऑप्शन मिले हैं। चलिए अब हम आपको प्रूफ के तौर पर लेकर चलते हैं, जहां पर पांच मिनट में यह क्रेडिट कार्ड मिला है अप्लाई करने के बाद। तो अब आप आ चुके हैं प्रूफ के दुनिया में। यहां पर बताया गया है कि सिक्सटी सेकेंड के अंदर आपको क्रेडिट कार्ड मिलेगा, ऐसा इनको बताया गया था। यह स्क्रीनशॉट जो है टेलीग्राम पर एक यूजर ने हमें भेजा है और उन्हें जो भी यहां पर प्रोसेस करने को बोला गया था वो अपना प्रोसेस किए और पांच मिनट के अंदर उनको क्रेडिट कार्ड भी मिल गया। देखिए उनके फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन पर इस प्रकार की बैनर नजर आया और बताया गया कि गेट कार्ड इन 60 सेकेंड, यानी कि 60 सेकेंड के अंदर आपको कार्ड मिल सकता है। और यहां पर उनको अप्लाई नाउ की ऑप्शन दिया गया। जब वो अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक किए तो आप सभी को पता होगा अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहां पर पर्सनल डिटेल की ऑप्शन नजर आते हैं, जहां पर अपना फुल नेम आपको दर्ज करना होता है, मदर्स नेम, उसके बाद gender, marital status, education, date of birth, ये सारा दर्ज करना होता है यहां पर। उसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट करना होता है। अब यहां पर उनको जो है पैन कार्ड की जगह पर एक और ऑप्शन दिखाई दिया, जहां पर आप लोग अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करते हैं। उसके नीचे इनको एक और ऑप्शन दिखा दिया गया, Axis bank credit card number, यानी कि इनके पास पहले से एक्सिस बैंक का अकाउंट था और इनके पास पहले से एक्सिस बैंक का एक माइजोन क्रेडिट कार्ड भी था, जो कि आगे की वीडियो में आपको पता चलेगा। उसका लिमिट एक लाख साठ हजार रुपया था। तो यहां पर इन्होंने क्या किया कि Axis bank credit card number पर क्लिक किया, उसके बाद वो अपना माइजोन क्रेडिट कार्ड का नंबर यहां पर फिलअप किए और उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक किए। अब आप लोगों को यहां पर ये ऑप्शन नहीं दिखाया जाएगा, तो आपके सामने यहां पर प्रोफेशनल डिटेल में नंबर, उसके बाद एम्प्लॉयमेंट स्टेटस डालने की ऑप्शन आएगा, एनुअल इनकम कितना है, बिजनेस का क्या नाम है, उसके बाद ऑनरशिप टाइप बताना होगा, फिर यहाँ पर नेचर ऑफ बिजनेस, ये सारा डिटेल आपको एंटर करना पड़ेगा, फिर नेक्स्ट करना पड़ेगा।
जो कि इनको पर्सनल डिटेल में डायरेक्टली यहाँ पर नेम ऑन कार्ड की ऑप्शन मिले, जहाँ पर इनका नाम ऑलरेडी मेंशन था और इसके बाद इनका एड्रेस वगैरह बताया गया था, एज पर बैंक रिकॉर्ड के तौर पर यहाँ पर बताया गया था। नीचे में यहाँ पर सिर्फ इनको यस और नो करना था कि क्या आप जो है इस क्रेडिट कार्ड को आप इस सेम एड्रेस पर डिलीवर प्राप्त करना चाहते हैं या फिर नहीं करना चाहते हैं, तो यस करना अगर सेम एड्रेस पर डिलीवरी चाहते हैं तो, अगर नहीं चाहते हैं तो नो पर क्लिक करके दूसरा एड्रेस डाल सकते हैं। इनको सिर्फ इतना डिटेल एंटर करना पड़ा, फिर कंटिन्यू करना पड़ा। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन आया, इन्होंने टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट किया, एग्री करके और कंटिन्यू किया। कंटिन्यू करने के बाद इनके मोबाइल नंबर पर एक फाइनल यहाँ पर क्रेडिट कार्ड एप्लीकेशन की ओटीपी वेरिफिकेशन के लिए ओटीपी आता है, तो यहाँ पर ओटीपी भेजा गया। अब जब ये ओटीपी डालकर कंटिन्यू कर रहे थे, वेरीफाई कर रहे थे, तो यहाँ पर हो नहीं रहा था, कुछ एरर आ रहा था। उसके बाद इन्होंने एग्जिट कर दिया एप्लीकेशन। जब एप्लीकेशन एग्जिट किया, फिर से क्रेडिट कार्ड वाले ऑप्शन में गए तो यहाँ पर अवेलेबल क्रेडिट लिमिट एक लाख साठ हजार रुपया इनका बताया गया और ये बताया गया कि आपको क्रेडिट कार्ड मिल चुका है। तुरंत से इनको क्रेडिट कार्ड मिल गया, बिल्कुल भी देर नहीं लगा। यहाँ पर सिर्फ ओटीपी डालकर वेरीफाई कर रहे थे तो वहां पर एरर आ रहा था और अंदर ही अंदर वो वेरीफाई हो गया था और उसके बाद उनका अवेलेबल क्रेडिट लिमिट एक लाख साठ हजार रुपया बताया गया। अब आप लोग सोचते होंगे कि एक लाख साठ हज़ार रुपया की लिमिट आखिर कैसे मिल गया, तो इनका जो पुराना वाला क्रेडिट कार्ड था उस पर भी एक लाख साठ हज़ार रुपया की लिमिट था। अब उन्हीं लिमिट के साथ उनका जो लिमिट मिला हुआ है एक लाख साठ हज़ार का, उन्हीं लिमिट के साथ इनको Flipkart Axis bank credit card attach किया गया, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। जब ये एक्सिस बैंक के अकाउंट में गए तो वहाँ पर इनको यहाँ पर माई जोन क्रेडिट कार्ड बताया गया, जो कि लाइफ टाइम फ्री के तौर पर इन्होंने यह क्रेडिट कार्ड ले रखा है और उसके नीचे Flipkart Axis bank credit card virtual card के रूप में यहां पर दिखाया गया। तो यहां पर एक ही लिमिट के साथ दोनों क्रेडिट कार्ड अटैच किया गया और तुरंत इनको क्रेडिट कार्ड दे दिया गया और इनका क्रेडिट कार्ड 10 दिन के अंदर घर पे एड्रेस पर मिल जाएगा, जो एड्रेस ये डाले रहेंगे। और यहां पर Flipkart Axis bank Visa credit card की लिमिट एक लाख साठ हजार रुपया बताया गया, जो कि आप यहां पर देख सकते हैं। ये स्क्रीनशॉट इन्होंने सेंड किया और इनका माई जोन क्रेडिट कार्ड का भी लिमिट एक लाख साठ हजार रुपया था। तो यहां पर जिस प्रकार से आप अपग्रेड वाला प्रोसेस करते हैं, वह अपग्रेड वाला प्रोसेस अब आप फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन से भी कर सकते हैं। जैसे आप लोग एक्सिस बैंक को कॉल करते हैं ना कि हमें Flipkart Axis bank credit card चाहिए, मेरा वही लिमिट रहेगा, बस मेरे को कार्ड दे दो, तो वही प्रक्रिया यहाँ पर ये फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन के मदद से हुआ और यहाँ पर वही प्रक्रिया करके सेम ही लिमिट के साथ इन्होंने दो कार्ड लिया, जो कि पहले से इनके पास कार्ड था, और एक और Flipkart Axis bank credit card इन्होंने लिया। तो ये लाइव प्रूफ के साथ आपने देख लिया। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों से यहाँ पर क्या होता है कि इनकम प्रूफ खोजा जाता है और बहुत सारे लोगों से नहीं खोजा जाता। लेकिन जहां तक ये मैंने देखा है कि जिनके पास एक्सिस बैंक का अकाउंट है उनसे जो है आ, मतलब खोजा नहीं जाता इनकम प्रूफ, लेकिन वैसे सिचुएशन में नहीं खोजा जाता जब उनका सिविल और क्रेडिट स्कोर जो होता है वो बढ़िया होता है, तो वैसी स्थिति में उन उनसे जो है इनकम प्रूफ नहीं खोजा जाता है, या फिर उनके एक्सिस बैंक अकाउंट पर अच्छा खासा ट्रांजेक्शन हुआ रहता है तो उनसे इनकम प्रूफ नहीं लिया जाता। केवाईसी कंप्लीट करने के बाद डायरेक्टली कार्ड जनरेट कर दिया जाता है और बहुत लोगों से इनकम प्रूफ खोजा जाता है। तो ये आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है, इसके साथ ही आपके सिविल और क्रेडिट स्कोर के ऊपर डिपेंड करता है, इसके साथ ही आपके ट्रांजेक्शन्स के ऊपर डिपेंड करता है, इसके साथ ही इसके साथ ही ये आप पर भी डिपेंड करता है कि आप एक्सिस बैंक में अकाउंट खुलवा रखे हैं या फिर नहीं खुलवा रखे हैं। तो यहाँ पर प्रूफ के साथ हमने दिखा दिया। अब इस प्रकार से भी आप अपना क्रेडिट कार्ड अपग्रेड कर सकते हैं और तुरंत से आपको वीज़ा क्रेडिट कार्ड, जो फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक का वीज़ा क्रेडिट कार्ड है, वो मिल जाएगा। आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको क्रेडिट कार्ड मिला है या फिर नहीं मिला है, कि आपको अप्लाई की ऑप्शन दिया गया या फिर नहीं दिया गया। इस वीडियो में डिटेल के साथ हमने जानकारी दिया है। किसी भी प्रकार की समस्या या फिर सवाल है वीडियो के नीचे आप लोग कमेंट करके बताइएगा, पूछिएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। आशा करेंगे आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हम इसी प्रकार की वीडियो बनाकर आप लोगों को सूचित कराते रहते हैं और आप लोगों को सपोर्ट करते रहते हैं। और हमेशा मेरा कोशिश यही रहता है कि exclusive video I N D Hindi tech channel पर लाएं और सबसे पहले आप लोगों तक जानकारी पहुंचाएं, ताकि जब सबसे पहले आप लोगों तक जानकारी पहुंचेगा आप जानकार होगे और फटाफट आप जो है प्राप्त कर पाओगे, अप्लाई कर पाओगे। स्टार्टिंग टर्म में बहुत लोगों को दिया जाता है, धीरे धीरे करके जब भीड़ बढ़ जाता है तो आपको पता होगा कि क्या स्थिति हो जाती है। लेकिन Flipkart Axis bank credit card अभी लगता है बहुत लोगों को मिलेगी, क्योंकि यह वीज़ा कार्ड के रूप में है और वीज़ा कार्ड भी चाहेगी कि Flipkart Axis bank credit card से यहाँ पर मार्केट पकड़े, तो बहुत लोगों को मिलेगी। और उधर जो है एच डी एफ सी बैंक भी नया क्रेडिट कार्ड इशू करने लगी है, इसलिए अब जो है सभी बैंक धनाधन क्रेडिट कार्ड देना स्टार्ट करेगी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। किसी भी प्रकार की सवाल है वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।